स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं voter list में आप अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका voter list में नाम है या फिर नहीं है। अगर आपका voter list में नाम नहीं आता है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही हमेशा अपडेट मिलता रहे। तो चलिए आपको फटाफट बताते हैं। सबसे पहले आपको किसी भी गूगल क्रोम ब्राउजर में आपको इनकी Official website पर आना होगा, N V S P dot in. इस वेबसाइट का जो लिंक हमने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से क्लिक करके इनकी Official website पर आ सकते हैं। इस तरीके से आने के बाद आप यहां पर दो तरीके से अपना नाम चेक कर सकते हैं। पहला, आप यहां पर एक यहां पर इलेक्ट्रॉन रोल को यहां पर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें कि यहां पर आपका जो भी आपका विलेज यानी कि गांव रहेगा उस लिस्ट में आपका उस गांव का टोटल का यहां पर जो है नाम आ जाएगा, तो उसमें आप यहां पर नाम भी ढूंढ सकते हैं। दूसरा तरीका है, आप चाहते हैं कि मेरा खुद का नाम यानी कि मैं एक पर्सनली सर्च करना चाहता हूं कि मेरा नाम है या फिर नहीं है, यानी कि आप अपने नाम के द्वारा अगर आप यहां पर सर्च करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां पर सर्च इन इलेक्ट्रोल रोल वाले ऑप्शन पर आपको यहां पर क्लिक करना होगा। यहां पर आपको लिस्ट डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहां पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार खुल करके आ जाएगा एक पोर्टल। देख पा रहे हैं कि राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल, और यहां पर जो आसानी से आप अपने नाम के द्वारा यहां पर आप जो है सर्च करके चेक कर सकते हैं कि आपका voter list में नाम है या फिर नहीं है। लेकिन यहां पर भी एक और तरीका है सर्च करने का, पहचान पत्र के द्वारा देख पर यानी कि एपिक नंबर के द्वारा यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो मतदाता पहचान पत्र का जो क्रम संख्या रहता है वो भी यहां पर आप डाल करके सर्च कर सकते हैं। लेकिन आपके पास यहां पर मतदाता यानी कि एपिक नंबर यानी कि नहीं है तो उसके लिए आपको यहां पर इस विवरण खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, जिसके लिए आपको यहाँ पर अपना पूरा नाम डाल देना है। जो भी आपका यहाँ पर नाम है नाम फिल कर देंगे। आपके यानी कि पिता पति का जो भी यहाँ पर नाम है, फादर्स का नाम आप यहाँ पर डाल देंगे। उनके बाद यहाँ पर आप उम्र या फिर जन्म तिथि को आप सिलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पर हम जन्म तिथि को इस तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका ईयर है यहाँ पर आप इस तरीके से ईयर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद जो आपका मंथ पड़ता है मंथ डालेंगे। आपका जो डे है इस तरीके से अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देंगे। उनके बाद जो भी आपका यहाँ पर जेंडर आता है आप यहाँ पर जेंडर को सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद आपका यहाँ पर राज्य सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, आप यहाँ पर किस राज्य से बिलोंग्स करते हैं, आपका जो भी यहाँ पर राज्य है अपने राज्य को इस तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद यहाँ पर आपका जिला पूछा जाएगा यानी कि डिस्ट्रिक्ट, आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, आपका यहाँ पर सारा डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा। तो आप जहां से भी इस तरीके से आप उनको सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है विधानसभा यानी कि असेंबली, उसके लिए आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा कि आपके यहाँ पर कौन सा विधानसभा है। तो यहाँ पर आपको सारे विधानसभा का नाम देखने को मिल जाता है, यानी कि आपका यानी कि वोट जो है वो कहाँ पर गिरता है। तो इस तरीके से आप उनको जो सिलेक्ट कर लेंगे। उनके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद आपको ये वाला कैप्चा देख पा रहे हैं, इस कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पर इस खोजे यानी कि सर्च वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके नाम से अगर वोटर कार्ड बना होगा तो आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका देखिए एपिक नंबर भी आपको देखने को मिल जाएगा, आपका नाम, एज, यहाँ पर रिलेशनशिप, यहाँ पर आपको किस स्टेट से है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, और यहाँ पर आपका पोलिंग स्टेशन कहाँ पर है वो भी आपको यहाँ पर सारा चीज़ देखने को मिल जाता है।
पूरी डिटेल लेने के लिए आपको यहाँ पर व्यू डिटेल वाला ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया टैब खुल करके आ जाएगा और यहाँ पर आपको पूरी यहाँ पर जो एक पर्ची टाइप से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपका नाम पूरा डिटेल रहेगा और इस पर्ची को आप यहाँ पर जो है डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, मतदाता सूचना प्रिंट करें, यहाँ पर वोटर इन्फॉर्मेशन वाले पे यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जो ये पीडीएफ है यानी कि ये डाउनलोड होकर के सेव हो जाएगा, या फिर अगर आपके पास प्रिंट मौजूद है तो आप इनको जो है प्रिंट करा लेंगे। सो इस तरीके से आप अपने नाम के अनुसार यानी कि आप अपने नाम के द्वारा यहाँ पर जो है सर्च कर सकते हैं कि आपका जो है voter list में नाम है या फिर नहीं है। अगर आपका नाम सर्च करने पर नहीं आ रहा है तो समझिए आपका जो वोटर कार्ड नहीं बना है। अगर आपने इनके लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिया है वोटर आईडी कार्ड के लिए तो आपको यहाँ पर कुछ दिन तक वेट करना है, फिर आप यहाँ पर दोबारा से चेक करेंगे तो आपका यहाँ पर voter list में आपका यहाँ पर जो है नाम आ जाएगा। अगर आपने इसके लिए अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है न्यू वोटर आईडी कार्ड के लिए तो आप लोग जो है जल्दी से इसके लिए न्यू आवेदन कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो वोटर पोर्टल पर जो एक नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है वोटर पोर्टल बेटा। आप यहाँ पर क्लिक करके न्यू अकाउंट बना करके जो है खुद से अपने मोबाइल से जो है वोटर आईडी कार्ड के लिए online apply कर सकते हैं। वोटर आईडी कार्ड के लिए आपको online apply कैसे करना है इस पर हमने एक प्रॉपर वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक जो हमने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से क्लिक करके इस वीडियो को देख लीजिए। खुद से आप जो है न्यू वोटर आईडी कार्ड के लिए जो online apply कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप लोगों तक एक छोटा सा अपडेट देना था। आई होप हमने आपको समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन लोगों को भी इसके बारे में मालूम चल सके।